पाएंगे कि आप क्या महसूस कर रहे हैं और इसे बेहतर ढंग से संभाल सकते हैं। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक किसान रहता था। वह बहुत मेहनती और ईमानदार था, लेकिन एक साल बारिश न होने के कारण उसकी सारी फसल बर्बाद हो गई। उसे बहुत दुख हुआ और वह निराश हो गया। वह सोचने लगा कि इतनी मेहनत करने के बाद भी उसका कोई फायदा नहीं हुआ और वह अपने जीवन से हताश महसूस करने लगा। उसके गांव में एक संत रहते थे। किसान ने सोचा कि क्यों न उनके पास जाकर अपने दुख की बात साझा की जाए। किसान संत के पास गया और अपनी सारी परेशानी बताई। उसने कहा, मैंने पूरी मेहनत की, फिर भी मेरी फसल बर्बाद हो गई। अब मेरे पास कोई उम्मीद नहीं बची। संत ने उसकी बात ध्यान से सुनी और एक छोटी सी मुस्कान के साथ कहा, क्या तुमने कभी इस गांव के पास की नदी देखी है? किसान ने कहा, हाँ, वह नदी तो मैं हमेशा देखता हूँ, लेकिन वह इस समय बिल्कुल सूख चुकी है। संत ने कहा, चलो तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। और फिर उन्होंने बताना शुरू किया, इस नदी की शुरुआत एक छोटे से जलस्रोत से होती है। बरसों पहले एक बड़ा सूखा पड़ा था। लोगों ने सोचा कि अब यह नदी फिर से कभी नहीं बहेगी, क्योंकि जलस्रोत भी सूख चुका था। लेकिन एक दिन अचानक तेज बारिश हुई और वह सूखा जलस्रोत फिर से भर गया। धीरे धीरे वह एक नदी में बदल गया और फिर से अपने पूरे प्रवाह में बहने लगा। संत ने किसान की ओर देखकर कहा, तुम्हारी जिंदगी भी इस नदी की तरह है। अभी यह समय कठिन है, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि यह हमेशा ऐसा ही रहेगा। जीवन में कभी कभी कठिनाइयां आती हैं, लेकिन वे हमें मजबूत बनाती हैं। अगर तुम अभी हार मान लोगे तो कभी नहीं जान पाओगे कि अगली बारिश कब तुम्हारे लिए खुशियां लेकर आएगी। इसलिए धैर्य रखो और अपनी मेहनत जारी रखो। किसान को संत की बात समझ में आ गई। उसने निर्णय लिया कि वह अपनी मेहनत जारी रखेगा, चाहे हालात जैसे भी हों। अगले साल उसकी फसल बहुत अच्छी हुई और वह फिर से खुशहाल जीवन जीने लगा। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में मुश्किलें आती हैं, लेकिन हमें हार नहीं माननी चाहिए। धैर्य और मेहनत से हम हर मुश्किल का सामना कर सकते हैं और एक दिन फिर से खुशियों की बारिश हमारे जीवन में होगी। श्री Krishna कहते हैं, खुद को प्यार करें और समझें कि हर व्यक्ति को कभी न कभी दुख का सामना करना पड़ता है।
समय के साथ सब ठीक हो जाएगा। एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में एक कुम्हार रहता था। वह बहुत ही कुशल और मेहनती कुम्हार था। वह अपनी मिट्टी के बर्तनों से शानदार कलाकृतियां बनाता था। लेकिन एक दिन उसे बहुत बड़ा नुकसान हुआ। उसका सबसे खूबसूरत बर्तन, जिसे वह एक विशेष प्रतियोगिता में प्रस्तुत करने वाला था, अनजाने में गिरकर टूट गया। वह बहुत निराश हो गया और सोचने लगा कि इतनी मेहनत का कोई फायदा नहीं हुआ। उसने हार मानने का फैसला किया। उसके गांव में एक बहुत ही बुद्धिमान बुजुर्ग व्यक्ति रहते थे। कुम्हार ने सोचा कि क्यों न उनके पास जाकर सलाह ली जाए। वह उनके पास गया और अपने टूटे हुए बर्तन को दिखाकर कहा, इतनी मेहनत के बाद भी यह बर्तन टूट गया। अब मैं क्या करूं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। बुजुर्ग व्यक्ति ने मुस्कुराते हुए कहा, चलो इस बर्तन को ठीक करते हैं। इसे फेंकने की बजाय इसे और सुंदर बनाते हैं। कुम्हार ने आश्चर्यचकित होकर कहा, लेकिन यह तो टूट चुका है, इसे कैसे ठीक किया जा सकता है? बुजुर्ग व्यक्ति ने उसे एक तकनीक सिखाई जिसे किंत्सुगी कहते हैं। यह एक जापानी कला है जिसमें टूटे हुए बर्तनों को सोने या चांदी के मिश्रण से जोड़कर ठीक किया जाता है। इसके बाद वह बर्तन पहले से भी अधिक सुंदर और अनोखा दिखता है। कुम्हार ने बुजुर्ग की सलाह मानी और अपने टूटे हुए बर्तन को सोने के मिश्रण से जोड़कर ठीक किया। जब बर्तन पूरा हुआ तो वह पहले से भी ज्यादा खूबसूरत और अद्वितीय लग रहा था। कुम्हार ने उसे प्रतियोगिता में प्रस्तुत किया और वह बर्तन सभी की नजरों में आकर्षण का केंद्र बन गया। कुम्हार को पहला पुरस्कार मिला। कुम्हार को उस दिन यह सीखने को मिला कि जीवन में जो चीजें टूटती हैं उनका अंत नहीं होता। अगर हम अपनी मेहनत और रचनात्मकता से उन टूटे हुए टुकड़ों को जोड़ते हैं तो वे और भी सुंदर और मूल्यवान बन जाती हैं। मुश्किलें और असफलताएं हमें तोड़ने नहीं बल्कि संवारने के लिए होती हैं। इस कहानी से हमें यह समझ में आता है कि जीवन में चाहे कितनी भी बड़ी कठिनाई क्यों न आए, अगर हम अपने धैर्य, मेहनत और रचनात्मकता से उसका सामना करें तो हम हर टूटन को एक खूबसूरत रूप में बदल सकते हैं। हर अंधेरी रात के बाद सवेरा जरूर होता है।
बस धैर्य रखें और विश्वास बनाए रखें। कठिनाइयों के बिना सफलता की कोई कीमत नहीं होती। संघर्ष ही हमें मजबूत बनाता है। जब टूटने लगे हिम्मत तो बस यह याद रखना, बिना मेहनत के कभी ताज नहीं मिलता। समय के साथ सब ठीक हो जाता है। अगर अभी ठीक नहीं है तो समझ लो, समय बाकी है। जब जीवन आपको कठिनाइयों से गुजरने का मौका देता है तो यह उसे सहने की शक्ति भी देता है। दुख के बादल चाहे कितने भी घने हों, उम्मीद का सूरज हमेशा उन्हें चीर कर निकलता है। जो गिरने से डरते हैं वे कभी उड़ान नहीं भर सकते। हर दर्द के पीछे एक सबक छिपा होता है और हर संघर्ष के पीछे एक सफलता। अगर आप कठिन समय से गुजर रहे हैं तो याद रखें कि यह समय गुजर ही जाएगा। मुश्किलें तो आएंगी, लेकिन आपकी कोशिश ही आपकी जीत की कहानी लिखेगी। अंधेरा चाहे कितना भी घना हो, एक छोटा सा दीपक उसे दूर कर सकता है। अगर तुम अभी हार मानते हो तो वह तुम्हारा अंत नहीं, बल्कि तुम्हारी शुरुआत है। उठो, संभलो और आगे बढ़ो। दुख को ताकत में बदल दो और अपनी कमजोरियों को अपनी सबसे बड़ी ताकत। जब तक हम खुद को हरा नहीं देते तब तक कोई हमें हरा नहीं सकता। जो खो गया उसका अफसोस हर किसी को होता है, पर जो पाया है उसे सहेजना ही असली सफलता है। दुख के समय में ही इंसान का असली चरित्र उभर कर आता है। तुम्हारे पास जो है उसे देखकर खुश रहो, जो नहीं है उसके लिए दुखी मत हो। जब सब दरवाजे बंद हो जाएं, तो याद रखो कि खिड़कियां भी होती हैं। उम्मीद को कभी मत छोड़ो। मुश्किलें आएंगी, लेकिन याद रखना, हर तूफान के बाद इंद्रधनुष भी निकलता है। अगर तुम अपनी सारी ऊर्जा केवल आगे बढ़ने में लगा दो तो दुख को पीछे छोड़ना आसान हो जाएगा। खुद पर भरोसा रखो, तुम उससे ज्यादा मजबूत हो जितना तुम सोचते हो। हर ठोकर हमें सिखाती है कि अगली बार कैसे और भी बेहतर चलना है। दुखी होना स्वाभाविक है, लेकिन उससे बाहर निकलने का साहस होना ही सच्ची ताकत है। हर वो दिन जब तुम हार मानने की सोचते हो, उस दिन को याद करो जब तुमने शुरुआत की थी। कठिनाइयों के बिना कोई भी महान कहानी नहीं बनती। तुम्हारा संघर्ष ही तुम्हारी कहानी को महान बनाएगा। जीवन में आने वाली मुश्किलें हमें मजबूत बनाती हैं। हर चुनौती को एक अवसर की तरह देखें जो आपको पहले से अधिक सक्षम और परिपक्व बनाएगी। अगर अभी समय कठिन है तो याद रखें कि हर रात के बाद सुबह जरूर होती है।
यह समय भी गुजर जाएगा, बस धैर्य बनाए रखें। एक समय की बात है, एक गांव में एक किसान रहता था। वह अपने खेतों में कड़ी मेहनत करता था और हमेशा अच्छे फसल की उम्मीद रखता था। एक साल उसने अपने खेत में अच्छे बीज बोए और सोचने लगा कि इस साल फसल बहुत अच्छी होगी। उसने रोज खेतों की देखभाल की, पौधों को पानी दिया, खाद डाली, लेकिन काफी समय बीत जाने के बाद भी फसल बढ़ने के कोई संकेत नहीं दिखे। किसान बहुत परेशान हो गया और सोचा कि उसकी मेहनत बेकार जा रही है। वह निराश होकर गांव के बुजुर्ग से मिलने गया और अपनी समस्या बताई। बुजुर्ग ने मुस्कुराते हुए कहा, धैर्य रखो बेटा, तुम्हें बस थोड़ा और इंतजार करना होगा। किसान ने बुजुर्ग की बात मानी और धैर्य रखा। उसने पौधों की देखभाल करना जारी रखा, हालांकि उसे परिणाम नहीं दिख रहे थे। कुछ समय बाद धीरे धीरे पौधे उगने लगे और देखते ही देखते पूरे खेत में हरी भरी फसल लहराने लगी। किसान की मेहनत रंग लाई थी और उसे पहले से कहीं ज्यादा अच्छी फसल प्राप्त हुई। बुजुर्ग ने किसान से कहा, देखा, धैर्य का फल हमेशा मीठा होता है। कभी कभी हमें तुरंत परिणाम नहीं मिलता, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हमारी मेहनत व्यर्थ जा रही है। प्रकृति का अपना समय होता है, हमें बस धैर्य से इंतजार करना चाहिए। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में कई बार हमें अपनी मेहनत का फल तुरंत नहीं मिलता, लेकिन अगर हम धैर्य रखें और निरंतर प्रयास करते रहें तो हमें सफलता जरूर मिलती है। कठिन परिस्थितियों में धैर्य रखना और अपने कर्म करते रहना ही असली ताकत है। श्री Krishna कहते हैं, दुख के समय में खुद को समझना और अपनी भावनाओं को स्वीकार करना बहुत जरूरी है। इससे आप अपनी समस्याओं का सामना बेहतर तरीके से कर सकते हैं। अपने आप से प्यार करना सीखें, खुद को सराहें, अपनी गलतियों को माफ करें और आगे बढ़ने की कोशिश करें। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में मीरा नाम की एक युवती रहती थी। वह बहुत ही दयालु और सहृदय थी। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहती थी, लेकिन खुद की भावनाओं और जरूरतों को नजरअंदाज कर देती थी। जब भी कोई समस्या में होता, वह अपनी सारी ऊर्जा उसे हल करने में लगा देती, लेकिन जब वह खुद किसी परेशानी में होती तो अपने आप को कमजोर और अकेला महसूस करती। एक दिन मीरा की सहेली ने उसे एक सुंदर फूलों का पौधा उपहार में दिया और कहा, यह तुम्हारे जैसा ही सुंदर और प्यारा है।
इसे हमेशा ध्यान और प्रेम से देखभाल करना। मीरा ने उस पौधे को बड़े उत्साह से अपने घर के बगीचे में लगाया और उसकी देखभाल करने लगी। कुछ महीनों बाद मीरा ने देखा कि पौधा धीरे धीरे मुरझा रहा है। उसने तुरंत उसे पानी दिया, खाद डाली और उसे ठीक करने की कोशिश की, लेकिन पौधा फिर भी अच्छा नहीं हो पा रहा था। वह बहुत दुखी हुई और अपनी सहेली से मदद मांगने गई। सहेली ने मुस्कुराते हुए कहा, मीरा, तुम इस पौधे की देखभाल तो कर रही हो, लेकिन क्या तुमने देखा कि तुम्हारा खुद का हाल कैसा है? तुम हमेशा दूसरों की मदद में लगी रहती हो, लेकिन खुद की बिल्कुल भी परवाह नहीं करती। जैसे यह पौधा तुम्हारे ध्यान और प्रेम के बिना मुरझा रहा है, वैसे ही तुम्हारा मन और शरीर भी तुम्हारी उपेक्षा के कारण कमजोर हो रहे हैं। मीरा ने गहरी सांस ली और महसूस किया कि उसकी सहेली बिल्कुल सही कह रही थी। वह खुद से कभी प्यार नहीं करती थी, अपनी जरूरतों को हमेशा दूसरों की जरूरतों से कमतर मानती थी। उसने निर्णय लिया कि वह अब अपनी देखभाल भी उसी तरह करेगी जैसे वह उस पौधे की देखभाल करती है। उसने अपने लिए समय निकालना शुरू किया। वह रोज सुबह योग और ध्यान करने लगी, अपनी पसंदीदा किताबें पढ़ने लगी और अपने आप को वह सभी छोटे छोटे सुख देने लगी जो वह अब तक दूसरों के लिए बचा कर रखती थी। धीरे धीरे उसने महसूस किया कि वह पहले से अधिक खुश और संतुलित महसूस कर रही है। जैसे जैसे वह स्वयं की देखभाल करने लगी, उसके बगीचे का पौधा भी फिर से खिल उठा। अब वह पौधा हरे भरे पत्तों और रंग बिरंगे फूलों से लहलहा रहा था। मीरा ने महसूस किया कि जैसे ही उसने स्वयं से प्रेम करना शुरू किया, वैसे ही उसका जीवन और उसके आसपास की दुनिया भी खिल उठी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि स्वयं से प्रेम करना बहुत जरूरी है। जब तक हम अपनी देखभाल और सम्मान नहीं करेंगे, तब तक हम दूसरों के लिए भी अच्छा नहीं कर सकते। हमें अपनी भावनाओं, इच्छाओं और जरूरतों को समझना और उनका सम्मान करना चाहिए। स्वयं से प्रेम करना एक स्वस्थ और खुशहाल जीवन की कुंजी है। मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य को सुधारने पर ध्यान दें। योग, ध्यान और नियमित व्यायाम आपके मन को शांत और शरीर को ऊर्जावान बनाए रखते हैं।
श्री Krishna कहते, नकारात्मकता को अपने ऊपर हावी न होने दें। हमेशा अपने आप से कहें, मैं कर सकता हूँ, और यह समय भी बीत जाएगा। एक छोटे से गांव में रामू नाम का एक युवक रहता था। वह बहुत ही मेहनती और ईमानदार था, लेकिन उसकी सबसे बड़ी समस्या थी कि वह हमेशा नकारात्मक सोचता था। जब भी वह कोई काम शुरू करता, उसे लगता कि वह सफल नहीं हो पाएगा। इसी वजह से वह कई बार प्रयास करने के बाद भी अपने लक्ष्य को हासिल नहीं कर पाता था। एक दिन गांव के एक बुजुर्ग व्यक्ति ने उसे सलाह दी, रामू, तुम्हें अपनी सोच बदलनी होगी। यदि तुम अपनी नकारात्मक सोच को छोड़कर सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाओगे तो तुम्हें सफलता अवश्य मिलेगी। रामू ने बुजुर्ग की बात तो सुनी, लेकिन वह समझ नहीं पाया कि अपनी सोच को कैसे बदले। एक दिन वह गांव के पास के जंगल में टहलने गया। वहां उसने देखा कि दो पेड़ हैं, एक हरा भरा और स्वस्थ और दूसरा सूखा हुआ और मुरझाया हुआ। रामू ने जिज्ञासा से एक साधु से पूछा, जो वहां बैठकर ध्यान कर रहे थे, महाराज, ये दो पेड़ एक ही जगह हैं, एक ही मौसम, एक ही मिट्टी, फिर भी एक इतना हरा भरा है और दूसरा सूखा हुआ क्यों है? साधु ने मुस्कुराते हुए कहा, यह इनकी सोच का फर्क है। जो हरा भरा पेड़ है, वह सोचता है कि उसे हर परिस्थिति में बढ़ना है, चाहे कैसी भी कठिनाइयां आएं। वह सकारात्मक सोचता है और अपनी जड़ों को गहराई तक फैलाने की कोशिश करता है। दूसरी तरफ सूखा हुआ पेड़ सोचता है कि मौसम प्रतिकूल है, सूरज की रोशनी कम है और वह बढ़ने के काबिल नहीं है। उसकी नकारात्मक सोच ही उसे कमजोर बना रही है। रामू को साधु की बात समझ में आई। उसने सोचा, अगर एक पेड़ सकारात्मक सोच के कारण इतना हरा भरा हो सकता है तो मैं क्यों नहीं? उसने निश्चय किया कि अब वह कोई भी काम शुरू करने से पहले हमेशा सकारात्मक सोच रखेगा। उसने मन में ठान लिया कि वह हर मुश्किल को एक अवसर की तरह देखेगा और अपनी पूरी मेहनत करेगा। रामू ने अपने इस नए दृष्टिकोण के साथ काम करना शुरू किया। जब भी उसे कोई मुश्किल आती, वह नकारात्मक विचारों को दरकिनार करके सकारात्मक दृष्टिकोण अपनाता और समाधान ढूंढता। धीरे धीरे उसकी मेहनत रंग लाने लगी। उसने जो भी काम शुरू किया, उसमें सफलता पाई। वह गांव के लोगों के लिए एक प्रेरणा बन गया। इस तरह रामू ने अपनी सकारात्मक सोच से अपनी पूरी जिंदगी बदल दी। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हमारी सोच का हमारे जीवन पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ता है।
यदि हम हर परिस्थिति में सकारात्मक दृष्टिकोण बनाए रखें तो हम किसी भी कठिनाई का सामना कर सकते हैं और सफलता प्राप्त कर सकते हैं। सकारात्मकता ही वह ताकत है जो हमें हर मुश्किल से बाहर निकालती है। श्री Krishna कहते हैं कि हे भारत, आपकी क्षमताएं और आपका आत्मविश्वास ही आपको जीवन की हर चुनौती से पार पाने में मदद करेंगे। अपने आप पर भरोसा रखें, आप जितना सोचते हैं उससे कहीं अधिक सक्षम हैं। हर बड़ी सफलता की शुरुआत एक छोटे कदम से होती है। अपनी मंजिल की ओर एक एक कदम बढ़ाते चलें, आप जरूर पहुंचेंगे। असफलता सफलता का पहला कदम है। हर असफलता से कुछ न कुछ सीखें और अपने अगले प्रयास को और बेहतर बनाएं। एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में एक युवक था जिसका नाम अर्जुन था। अर्जुन बचपन से ही पढ़ाई में बहुत अच्छा था। उसका सपना था कि वह बड़ा आदमी बनेगा और अपने परिवार का नाम रोशन करेगा। उसने कॉलेज में प्रवेश लिया और अपनी पढ़ाई में मन लगाकर लगा रहा। कॉलेज के पहले वर्ष में उसने एक परीक्षा में पहली बार असफलता का सामना किया। वह बहुत निराश हुआ और सोचने लगा कि शायद वह योग्य नहीं है। उसने अपनी पढ़ाई को छोड़ने का भी सोचा, लेकिन उसकी मां ने उसे धैर्य रखने की सलाह दी। उसने कहा, बेटा, असफलता जीवन का हिस्सा है। यह तुम्हारी मेहनत और लगन को परखने का एक तरीका है। अर्जुन ने अपनी मां की बातों को सुनकर हिम्मत जुटाई और अपनी पढ़ाई को फिर से शुरू किया। उसने तय किया कि वह अपनी गलतियों से सीखेगा और अगले प्रयास में बेहतर करेगा। उसने कड़ी मेहनत की, पुराने पाठ्यक्रमों को समझा और अपनी कमजोरियों पर काम किया। अगले वर्ष जब उसने उसी परीक्षा में दोबारा भाग लिया तो उसे फिर से असफलता का सामना करना पड़ा। इस बार उसने खुद को और अधिक कमजोर महसूस किया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने अपने दोस्तों और शिक्षकों से मदद मांगी और उन्होंने उसे सलाह दी कि वह अपनी मानसिकता को बदलें और असफलता को एक सीख के रूप में देखें। अर्जुन ने यह विचार अपनाया और सोचा कि अगर वह बार बार असफलता का सामना कर रहा है तो इसका मतलब है कि उसे कुछ नया सीखने का और मौका मिल रहा है। उसने खुद को फिर से समर्पित किया और मेहनत करना शुरू किया। इस बार उसने न केवल अपनी पढ़ाई पर ध्यान दिया, बल्कि अपने मानसिक स्वास्थ्य का भी ध्यान रखा।
उसने ध्यान और योग करना शुरू किया, जिससे उसकी मानसिकता मजबूत हुई। अंततः कई प्रयासों के बाद अर्जुन ने अपनी परीक्षा पास कर ली और उसे कॉलेज में शीर्ष स्थान मिला। उसकी मेहनत और सकारात्मक दृष्टिकोण ने उसे सफलता दिलाई। उसने सीखा कि असफलता कभी अंत नहीं होती, बल्कि यह सफलता की ओर ले जाने वाला एक कदम है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि असफलता से डरना नहीं चाहिए। असफलताएं हमें मजबूत बनाती हैं और हमें आगे बढ़ने का अवसर देती हैं। हमें हर असफलता से सीख लेकर उसे अपनी ताकत बनाना चाहिए। असफलता केवल एक चरण है सफलता की यात्रा में। रोजाना सकारात्मक आदतें विकसित करें, जैसे कि सुबह जल्दी उठना, स्वस्थ खाना, नियमित व्यायाम करना। ये आपकी मानसिकता को बदलने में मदद करेंगी। जो भी करें उसमें समर्पण और लगन रखें। ये दोनों चीजें आपको किसी भी कार्य में उत्कृष्टता प्राप्त करने में मदद करेंगी। सफल लोगों की जीवनी और उनके संघर्षों को पढ़ें। इससे आपको प्रेरणा मिलेगी और आप समझ पाएंगे कि सफलता हासिल करने के लिए क्या जरूरी है। हार मानना सबसे बड़ा अपराध है। अगर आप ठान लेते हैं तो कोई भी मुश्किल आपको रोक नहीं सकती। एक छोटे से गांव में रघु नाम का एक युवक रहता था। रघु बहुत महत्वाकांक्षी था और अपने सपनों को साकार करने के लिए कड़ी मेहनत करने को तैयार था। उसका सपना था कि वह एक सफल किसान बने और अपने परिवार को एक अच्छी जिंदगी दे सके। रघु ने अपने खेत में कई प्रकार की फसलें उगाने का फैसला किया, लेकिन पहले साल में ही उसे बुरी तरह असफलता मिली। मौसम ने साथ नहीं दिया और उसकी सारी फसल बर्बाद हो गई। गांव के लोगों ने उसे सलाह दी कि वह खेती छोड़ दे और किसी और काम में लगे। लेकिन रघु ने हार नहीं मानी। उसने अपने खेत की जमीन को फिर से तैयार किया और अपने सपने को पूरा करने की ठान ली। दूसरे साल उसने नई तकनीकों का प्रयोग किया और बेहतर बीज खरीदे। लेकिन फिर से बाढ़ के कारण उसकी फसल बर्बाद हो गई। इस बार उसे और भी निराशा हुई, लेकिन उसने अपने परिवार की मुश्किलें देखी और ठान लिया कि वह हार नहीं मानेगा। उसने अपनी मेहनत और लगन को नहीं छोड़ा। रघु ने खेती के बारे में और अधिक ज्ञान हासिल करने का निश्चय किया। उसने कृषि विशेषज्ञों से सलाह ली, किताबें पढ़ी और खुद भी प्रयोग करते रहे।
अंततः उसने तीसरे साल एक नई तकनीक के साथ फसल बोई। इस बार मौसम भी उसके साथ था और उसकी फसल अच्छी हुई। रघु ने मेहनत के बल पर न केवल अपनी फसल उगाई, बल्कि अपने गांव में कृषि के एक प्रेरक उदाहरण बन गया। उसने अपने अनुभवों को अन्य किसानों के साथ साझा किया और उन्हें भी आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया। रघु की मेहनत रंग लाई और वह अपने गांव का सबसे सफल किसान बन गया। उसकी कहानी ने गांव के अन्य लोगों को यह सिखाया कि कभी हार नहीं मानना चाहिए। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन में कठिनाइयां आएंगी, लेकिन हमें कभी हार नहीं माननी चाहिए। मेहनत, धैर्य और सकारात्मक सोच से हम किसी भी कठिनाई को पार कर सकते हैं। असफलताएं हमें मजबूत बनाती हैं और सफलता की ओर ले जाती हैं। इसलिए जब भी आप किसी चुनौती का सामना करें, याद रखें कि हार मानना अंतिम विकल्प नहीं है।